तो आज का वीडियो स्पेशली डेडिकेटेड है मेडिकल एस्पिरेंट के लिए। मेडिकल में भी कई सारी ब्रांच होती है, उनमें से एक ब्रांच होती है फार्मेसी। तो ये वीडियो फार्मेसी वालों के लिए है। अगर आप या आपका कोई रिलेटिव फार्मेसी कर रहा है या करने की सोच रहा है या कर चुका है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। अगर आप एक जनरल व्यूअर भी हैं तो कुछ ना कुछ तो इस वीडियो से आपको नॉलेज मिलेगी ही, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बात। दोस्तों, हाल ही में कुछ वर्षों में देखा जा रहा है कि मेडिकल सेक्टर के आप किसी भी ब्रांच को देख लीजिए, उसमें बहुत ज़्यादा भीड़ बढ़ती जा रही है, कैंडिडेट नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज़्यादा पहुंच रहे हैं। इसलिए जो गवर्नमेंट की स्पेशल बॉडी हैं जो पूरे कैरिकुलम को और साथ में इसके प्रोफेशनल सिस्टम को हैंडल करती हैं, उनकी हायर अथॉरिटी चिंतित है इस बात को लेकर कि वे आइडेंटिफाई ही नहीं कर पा रहे हैं कि कौन सा बंदा जेन्युइन है और कौन सा बंदा फेक है। उसके लिए समय समय पर वो एग्जाम पैटर्न में भी बदलाव करते हैं, साथ में पाठ्यक्रम मतलब सिलेबस में भी बदलाव करते रहते हैं, जो होना लाजमी भी है। पहले के टाइम की अगर बात करें तो थोड़े मोड़े पैसों का खर्च करके आदमी जो है कहीं ना कहीं से रजिस्ट्रेशन ले लेता था, जो कि ऑफलाइन सिस्टम में था। अब जो है पैटर्न ऑनलाइन है और ऑनलाइन में बायोमेट्रिक है, तो अब जो है धांधली होने के चांसेस ना के बराबर है। तो इसलिए जो है जो जेन्युइन बंदे हैं उन्हें सोचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, और जो फेक बंदे हैं वो सावधान हो जाएं क्योंकि उनके अब कुछ हासिल होने वाला है नहीं। दोस्तों, रिसेंटली मुझे जो है चैनल के माध्यम से काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं व्यूवर्स के कि सर exit exam के लिए कोई बुक बताइए, सर exit exam किन किन को देना होगा, डी फार्मा वाले भी देंगे कि बी फार्मा वाले भी देंगे। कुछ पूछ रहे कि सर अट्ठारह में हमने पास आउट किया था, हमारे कितने अटैम्प्ट हैं, क्या हमें भी देना होगा। कुछ पूछ रहे हैं कि सर exit exam के लिए एक टाइम लिमिट है, एक साल में अगर नहीं हुआ तो फिर क्या होगा। इसलिए बहुत सारे जो है विचार हैं लोगों के मन में, और बहुत सारे, क्योंकि होना लाजमी भी है ना, तो इसकी कोई सही सटीक जानकारी किसी चैनल के माध्यम से मिली है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन की बात करें तो हर किसी के पास पहुंचता नहीं है सर्कुलर, ना ही किसी कोई बुक अवेलेबल है exit exam की, तो इसलिए भी कैंडिडेट चिंतित हैं। तो अब चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपको यह संपूर्ण समाधान बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर बात करें पैटर्न की तो as per PCI new syllabus E R twenty twenty की अगर बात करें तो ये exit exam लगा दिया गया है इस पर, ये बात बिल्कुल सही है। आप जो है दो साल में ग्यारह बारह विषय जो भी आप पढ़ते थे उनकी एक बेसिक नॉलेज को कलेक्ट करने के बाद आपको जो है एक exit exam देना होगा, और ट्रेनिंग पहले भी कर सकते हैं आप, जो तीन महीने की ट्रेनिंग होती है, और उसे करने के बाद आपको जो है ऑनलाइन सबमिशन करना होगा सारे डॉक्यूमेंट्स का, और आपको पंद्रह से बीस दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा। आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने के बाद, रजिस्टर्ड केमिस्ट बनने के बाद आप या भी तो कोई केमिस्ट शॉप ओपन कर सकते हैं लीगली, या फिर आप किसी भी केमिस्ट शॉप पर वर्क कर सकते हैं एज ए जॉब प्रोफाइल समझ के। तो ये है इसका वो। अगर Diploma in Pharmacy मतलब मिनिमम क्वालिफिकेशन के लिए exit exam लगा है, ना कि डिग्री इन फार्मेसी।
बी फार्मा के लिए नहीं है, केवल Diploma in Pharmacy मतलब डी फार्मा से के लिए है। अब चल करते हैं बुक की बात। दोस्तों वैसे तो थ्योरी की बहुत सारी बुकें मतलब क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में और एंटायर सिलेबस के फॉर्मेट में बहुत सारी बुक मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन सारी बुकें ही अच्छी होती हैं। मैं किसी की यहाँ खास कमियों की बात नहीं करूँगा, ना किसी की खास अच्छाइयों की बात करूँगा। मैं कॉमनली बात करूँगा जो सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी बुकें हैं वो सब बेस्ट हैं। अदरवाइज जब आपका पैटर्न ही चेंज हो गया और आप ओल्ड बुकें पढ़ते रहो तो उसमें टॉपिक जो सर्च करने की बात है वो या तो कोई प्रोफेसर हो या कोई रिसर्चर हो जो, या कोई फिर टॉपर हो जो उन चीज़ों को समझ पाए। अगर हर किसी की बात करें तो हर किसी भी कैंडिडेट के अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं हो सकता और ना ही इतनी बुक अवेलेबल हो सकती जो इसमें वो रिसर्च करके अपने टॉपिक को जो है एग्जाम में लिख पाए। इसलिए जो है हमें गाइडेंस के लिए हमारे टीचर होते हैं या हमारे सीनियर होते हैं जो हमें समय समय पर गाइड करते हैं। चलिए अब मैं बात कर लेता हूँ बुक की। तो वैसे तो बहुत सारी बुक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिल जाएंगी आपको और थ्योरी वाली बुक भी मिल जाएंगी, लेकिन अभी तक कोई भी exit exam book लॉन्च नहीं हुई है as per PCI new syllabus latest pattern जो चल रहा है आपका ई आर 2020। हमारे सर हैं vn raje, आपने इनकी काफ़ी सारी बुक सुनी होगी, देखी होंगी बुकों के नाम, लेकिन इन्होंने जो है काफ़ी मेहनत करने के बाद मेरी जो है सर से मैं टच में आया था जब मैं डिग्री कोर्स कर रहा था। सर जो है डिप्लोमा के लिए बुक जो है लॉन्च करते हैं, ये काफ़ी सारे इनकी जो है बुकें हैं, सेकेंड ईयर के लिए भी फर्स्ट ईयर के लिए भी। ये इनका एक चार्ट मेन्यू है, अगर ये कैमरा फोकस कर पा रहा हो, नहीं तो मैं पिक्चर मेंशन कर दूंगा। तो सर ने जो है अभी फ़िलहाल की जो बुकें हैं वो लेटेस्ट पैटर्न पे है। सारी बुकें जो है Diploma in Pharmacy के लिए, डिग्री के लिए कोई बुक भी नहीं बनाते हैं। इनका जो है ये लेटेस्ट एडिशन जो है वो फोर्थ एडिशन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन एडिशन इनके जो है ओल्ड हो चुके हैं। अब जो लेटेस्ट पैटर्न है उसके हिसाब से जो है न्यू बुक जो लॉन्च हुई है वो जो है फोर्थ एडिशन है। और अगर बात करें तो आप अगर सर्च करेंगे exit exam के लिए बुक के लिए तो आपको सर्च करना है professor VN Raje exit exam book, आपको ये बुक मिल जाएगी। इसका नाम है फार्मा सक्सेस। ये इसकी पिक्चर है। फेक बुक आप कोई परचेज ना कर लें क्योंकि मिलती जुलती कोई आपको मिल सकती है बुक, लेकिन ये लेटेस्ट पैटर्न पे है और इसके अंदर 5000 जो ये इसके MCQs हैं वो सारे इसमें ऐड किए गए हैं, topic wise chapter wise with answer key के साथ हैं। ये बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से बुक बनी हुई है और मैंने इसको गो थ्रू किया है लगभग 5 से 7 दिन, क्योंकि बहुत बड़ी बुक है, काफ़ी मोटी बुक है, तो इसको पढ़ना एकदम से पॉसिबल नहीं है, मुझे भी बहुत सारे काम होते हैं, तो ये तो 2-3 से 3 महीने के बाद मैं कम्प्लीटली बता सकूँगा इसको। लेकिन मैंने इसकी पेपर क्वालिटी बहुत बढ़िया है, बाइंडिंग क्वालिटी बहुत बढ़िया है, और जो इसके क्वेश्चन है तो मैंने देखा है कि अगर ये क्वेश्चन ना भी आया, अगर मान लिया इसमें से, तो लेकिन मोस्ट प्रॉब्लम चांसेज है ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। ये बिल्कुल पैटर्न के हिसाब से जो है बुक है। मैं इसकी वीडियो क्लिप भी आगे आपको बुक की लगा दूंगा, तो बहुत बढ़िया है एकदम, पेपर क्वालिटी भी और बाइंडिंग क्वालिटी भी। साथ में जो है जैसे स्ट्रक्चर ऑफ सेल है, तो इससे जितने क्वेश्चन बन सकते हैं most probably main theme of the lesson, part का निचोड़, पार्ट का सारांश, बिल्कुल टॉपिक का निचोड़ इसके अंदर ऐड किया गया है। चाहे आप डिग्री वाले हों या फिर आप जो है डिप्लोमा वाले हों या आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की, कॉम्पिटिशन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए, सबके लिए। डीपीपी के लिए तो स्पेशली बनी हुई है, मतलब ये diploma in pharmacy exit examination. Search करना है आपको professor V N Raje exit exam book, तो आपको ये बुक सामने आ जाएगी। आप सारे ये जो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे और साथ में ऑफलाइन बुक स्टोर पे ये बुक अवेलेबल है। ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि आप वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आपको जो है समझने में थोड़ी समस्या होगी। अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये सारे टाइटल इसमें जो है, जो सारी बुकें हैं वो इसमें यहाँ पे मेंशन है, मैं पिक्चर भी मेंशन कर दूंगा। अगर फिलहाल इसकी प्राइस की बात करें तो पाँच सौ पचानवे रुपये इसका जो है प्राइस है। प्राइस घटता बढ़ता रहता है, पाँच सौ से छः सौ रुपये के आसपास आपको ये बुक ऑनलाइन मिल जाएगी और ऑफलाइन स्टोर से आप अगर परचेज करेंगे तो और भी सस्ते मिल जाएंगी। ऑल इंडिया इसकी जो है as per new syllabus PCI latest pattern जो है ई आर ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए बुक जो है पब्लिश है। और अभी तक कोई भी यूट्यूब पे भी कोई बुक का रिव्यूज़ नहीं है, आप कितना भी देख लीजिएगा। आज के बाद ही वीडियो आएगी क्योंकि ज़्यादातर तुम्हें पता है ये लोग मेरी कॉपी करते हैं, तो ये अभी तक इसका कोई रिव्यूज़ इस बुक का नहीं है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आपका वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको मेरी जानकारी इस बुक का रिव्यू अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक चैनल को विजिट करते रहें। मैं वीडियो क्लिप लगा रहा हूं, आप इसकी पेपर क्वालिटी और MCQ पैटर्न को देख लीजिए।